Hello friends, welcome back to SONALI'S KITCHEN. आशा करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ malai mushroom की रेसिपी। खाने में बहुत ही डिलीशियस होता है। रोटी, paratha, puri, नान या फिर राइस के कोई भी प्रिपरेशन के साथ इसे खा सकते हो आप। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने ले लिया है प्याज, टमाटर, लहसुन, सूखी लाल मिर्च, अदरक और काजू। और पैन में मैंने ऐड कर दिया है पानी और गैस भी ऑन कर दिया है। अभी पानी में उबाल आ जाए तो फिर इसका फ्लेम लो करके ढक्कन लगा के इसे कुक करना है चार से पाँच मिनट। तो यहाँ पे देख सकते हो टमाटर, प्याज, बाकी के इंग्रेडिएंट्स सारे बॉईल हो गया है। अभी इसे ठंडा कर लिया है मैंने। ठंडा करने के बाद ये जो टमाटर का जो स्किन है इसे अलग कर देना है। सॉरी, मेरा वॉइस में प्रॉब्लम हो गया है तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। तो ठंडा हो जाने के बाद ये जो स्किन निकालने के बाद ये जो सारे आ, मसाले हैं एक साथ मैंने एक मिक्सिंग जार में ले लिया है और इसका मैं एक पेस्ट बना लूँगी। तो चलिए इसे पेस्ट बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो मसाला पेस्ट है वो रेडी हो गया है। और यहाँ पे पैन में मैंने ले लिया है सरसों का तेल और बटर। आप लोग रिफाइंड ऑयल में भी कर सकते हो। तो सबसे पहले बटर को मेल्ट होने देते हैं। बटर मेल्ट हो जाए फिर इसमें मैं ऐड कर दे रही हूँ जीरा, सूखी लाल मिर्च और खड़े गरम मसाले, इलायची, लौंग और दालचीनी। इसे दो तीन मिनट सौटे कर लेंगे। फिर इसमें ऐड कर देंगे ये प्रिपेयर किया हुआ मसाला पेस्ट और इसे अच्छे से भून लेंगे तीन चार मिनट। मसाला अच्छे से भून गया है। देखिए तीन चार मिनट मैंने मसाला भून लिया है, ऑयल सेपरेट हो गया है। फिर इसमें मैं ऐड कर दूंगी सारे पाउडर मसाले, धनिया जीरा पाउडर, रोस्टेड कसूरी मेथी, हल्दी पाउडर, उसके बाद काश्मीरी रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे फिर से तीन चार मिनट और मैं भून लूँगी। यहाँ पे हमारा धनिया जीरा पाउडर ए, एक साथ है क्योंकि ये होम मेड है, मैं एक साथ ही पाउडर बना के रखती हूँ। आप लोग अलग-अलग कर सकते हो। फिर मैंने ऐड कर दिया है mushroom. यहाँ पे मैंने बटन mushroom लिया है और हाफ करके काट करके अच्छे से धो लिया है। इसे भी तीन चार मिनट मसाले के साथ अच्छे से भूनना है। ऐड कर देना है स्वाद अनुसार नमक और बहुत ही अच्छे से मसाले को mushroom के साथ और एक बार भून लेना है। अच्छे से जब भून जाए फिर इसमें ऐड कर देना है गरम पानी। गरम पानी ही ऐड कीजिएगा, नहीं तो मसाला का टेस्ट ना फीका हो जाता है।
तो अभी देखिए ग्रेवी में अच्छे से उबाल आ गया है। फिर मैंने ऐड कर दिया है थोड़ा सा धनिया पत्ता चॉप किया हुआ, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है ग्रेवी में। इसे अच्छे से मिक्स करके फ्लेम लो करके ढक्कन लगा के मैं चार से पाँच मिनट कुक करूँगी, क्योंकि mushroom पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी कुक हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने पाँच मिनट कुक कर लिया है, हमारा mushroom रेडी हो गया है, कुक हो गया है। लास्ट में मैंने ऐड कर दिया है गरम मसाला पाउडर और घर का मलाई, दूध का मलाई है ये, मैंने अच्छे से बीट कर लिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप फ्रेश क्रीम ऐड कर सकते हो। अच्छे से मिक्स कर लिया है। फिर मैंने ऐड कर दिया है थोड़ा सा शक्कर टेस्ट बैलेंस करने के लिए। ये टोटली ऑप्शनल है, इसे मीठा नहीं होगा। हमने टमाटर ऐड किया है ना, तो ये चीनी के वजह से टेस्ट बैलेंस हो जाएगा। हमारा malai mushroom बन के रेडी है। मैं सर्व कर रही हूँ। आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। I am sure आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। रोटी पराठा नान पूरी के साथ आप लोग इसे खा सकते हो, बहुत ही अच्छा लगता है। ऊपर से मैंने हरा धनिया चॉप किया हुआ और घर के मलाई से मैंने गार्निश कर दिया है। दिखने में कितना डिलीशियस लग रहा है ना। आप लोग ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर कीजिए। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब करने के बाद bell icon को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली हर एक नई रेसिपीज़ की notification आप लोगों तक पहुंच जाए।
मिलते हैं और एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, सेफ रहिए।